हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और क्लास ट्वेल्थ chemistry NCERT chapter four में आज का टॉपिक है शून्य कोटि की अभिक्रिया किसे कहते हैं और शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए गणितीय व्याख्या या व्यंजक। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, बहुत ही सिंपल वे से कोशिश करूंगा समझाने का स्टूडेंट, तो आप आसानी से समझेंगे, है ना। और प्लीज़ यदि चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि इसी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। स्टूडेंट आपको बताना चाहूँगा कि इसके प्रीवियस जो वीडियो है वो आपको प्लेलिस्ट में मिलेंगे, तो जाकर के वहाँ से वीडियो को देखिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अभिक्रिया की कोटि क्या है। रासायनिक अभिक्रिया हो रहा है, अभिक्रिया में अभिकारक से उत्पाद बन रहा है, अभिकारक में कमी हो रही है, उत्पाद में वृद्धि हो रही है। इस अभिक्रिया को निर्धारण करने के लिए जिन अणुओं की आवश्यकता होती है, जो अणु भाग ले रहे हैं उन्हें कहते हैं कोटि। ये जो कोटि का मान है एक प्रायोगिक के आधार पर ही हम निकाल सकते हैं, यानी प्रायोगिक ये मान है स्टूडेंट, हम सिद्धांतिक नहीं बता सकते। मतलब किसी अभिक्रिया को देखकर सिंपल वे से हम नहीं बता सकते कि शून्य कोटि की अभिक्रिया है। अभिक्रिया जिसमें सांद्रण पर निर्भर होना ही नहीं है, मतलब सांद्रण कितना होता है, जीरो होता है। द्रव्यानुपाती क्रिया के नियम से आपने पढ़ा था स्टूडेंट, थोड़ा समझने की कोशिश करने की कि किसी रासायनिक अभिक्रिया की दर उसके सांद्रण के घातांकों के योग के बराबर होता है। यह द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम था। यानी जब सांद्रण एक होगा तो प्रथम कोटि कहलाएगा, सांद्रण दो है तो द्वितीय कोटि, सांद्रण का घात तीन है तो तृतीय कोटि। लेकिन सांद्रण का घात जीरो है, समझ रहे ना, मतलब अभिकारक की जो सांद्रण का मान है वो कितना है, जीरो है, तो फिर स्टूडेंट वो शून्य कोटि कहलाएगा। कुल मिलाकर के ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें स्टूडेंट सांद्रण का कोई महत्व नहीं होता, अर्थात सांद्रण पर वह अभिक्रिया निर्भर ही नहीं करती, उस अभिक्रिया को कहते हैं शून्य कोटि की अभिक्रिया। थोड़ा बेसिक समझाने का यही कारण है कि आप लोग पूरा जीरो लेवल से समझें यार, ओके। तो शून्य कोटि की अभिक्रिया में क्या होता है प्यारे भाइयों, कि अभिक्रिया की जो दर है वो पदार्थ के सांद्रण पर निर्भर ही नहीं करती, मतलब शून्य कोटि की अभिक्रिया पर सांद्रण का घात जीरो होता है। ठीक है ना, इतना क्लियर हो गया। तो परिभाषा यदि लिखने को आ जाए तो जब क्रिया की दर क्रियाकारक के पदार्थ के सांद्रण पर निर्भर ही नहीं करती तब वह शून्य कोटि की अभिक्रिया कहलाती है। इतना क्लियर। थोड़ा थोड़ा चीजें कुछ ऐसे हैं जो कि आपको तैयार करना पड़ेगा, कुछ ऐसे हैं जो प्रीवियस वीडियो से भी लेना पड़ेगा, जैसे गुलबर्ग एवं बागे का नियम, द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम, ये तो प्रीवियस वीडियो मैंने चर्चा करा था, तो आपको यहाँ पर फार्मूला बताऊंगा, वो नियम आपसे बनना चाहिए। ठीक है, तो हम मान के चलते हैं एक सामान्य अभिक्रिया है जो प्यारे भाइयों रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बना रहा है, मतलब ये आपका अभिकारक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूं ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो सके।
और ये क्या है डियर स्टूडेंट, तो ये उत्पाद। तो एक आपके पास अभिक्रिया है जिसमें अभिकारक उत्पाद में परिवर्तित हो रहा है। अब इसकी हम अभिक्रिया की दर को यदि बताना चाहते हैं तो गुलबर्ग के नियम के आधार पर मैं आपको बताऊंगा। जैसे थोड़ा समझिएगा, ये अभिकारक है स्टूडेंट, है ना, ये अभिकारक है और यहां से बन रहा है उत्पाद। क्या बन रहा है? उत्पाद। यानी स्टूडेंट ये ए है और बना रहा है बी। तो स्टूडेंट यदि आप अभिक्रिया की दर में परिवर्तन, तो इसको D A upon D T करूंगा और इसको D B upon D T. हमेशा स्टूडेंट उत्पाद में वृद्धि होती है इसलिए प्लस, और अभिकारक में कमी होती है वो माइनस से दर्शाते हैं। आपको मैं समझाना चाहता हूं कि कोई भी रासायनिक अभिक्रिया है जैसे जैसे संपन्न होगा प्यारे भाइयों, अभिकारक में उतनी कमी आती जाएगी, इसलिए निगेटिव से दर्शाएंगे। और उत्पाद जो है स्टूडेंट, इसके दर को यदि हम बताना चाहें तो इसको पॉजिटिव से दर्शाएंगे। तो अभिक्रिया की जो दर है, चाहे हम D A upon D T करें चाहे D B upon D T, दोनों सही है। लेकिन जब हम D A upon D T यानी अभिकारक को लेकर चलेंगे तो माइनस मिलेंगे, और यदि उत्पाद के भाग को हम लेंगे तो प्लस मिलेंगे। फिर से मैं बता रहा हूं, अभिकारक को यदि लेंगे तो माइनस में, क्योंकि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में स्टूडेंट जब अभिकारक से उत्पाद बनता है तो अभिकारक में धीरे-धीरे करके कमी आती है और उत्पाद में धीरे-धीरे वृद्धि होती है। और अभिकारक में यही कमी ऋणात्मक चिन्ह को प्रदर्शित करता है, उत्पाद में यही वृद्धि धनात्मक चिन्ह को प्रदर्शित करता है। ओके, चीजें क्लियर है? तो अभिक्रिया की दर आप समझ गए। अभिक्रिया की दर हम किससे दर्शाते हैं? D A upon D T. यदि अभिकारक ए है, जैसे यहां पर अभिकारक आर है तो D R upon D T. अच्छा, अब द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम क्या है कि जो रासायनिक अभिक्रिया की दर है, यदि आर के लिए बात करेंगे तो D R upon D T है, वो प्रोपोर्शनल होता है किसके? अभिकारक की, अभिकारक की, इसके सांद्रण की, इसके सांद्रण कंसंट्रेशन, किसके सांद्रण के। इतना क्लियर है? जब स्टूडेंट ये हटता है, कौन कौन हटेगा? जब समानुपाती तो के एक नियतांक लग जाएगा, ये आर का सांद्रण हो गया, ये सी है, लेकिन शून्य कोटि के लिए करेंगे तो जीरो कर देंगे। मैं बेसिक चीज लेकर चल रहा हूं, थोड़ा टाइम लग जाएगा प्यारे भाइयों, लेकिन आप लोग यदि अच्छे से तरीके से समझ रहे हैं तो आपको रटना नहीं पड़ेगा, मैं गार-, मैं गारंटी देता हूं आपको। ओके, इतना क्लियर? तो मैं यदि कह दूं कि शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए जो तात्कालिक दर है वो क्या होगा? शून्य कोटि, यहां पर मैं लिख देता हूं शून्य कोटि, शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए, अभिक्रिया के लिए क्या तात्कालिक दर, दर मतलब किस दर से अभिक्रिया संपन्न हो रही है। ठीक है स्टूडेंट, तो आप क्या कह दोगे कि भैया दर जो है समय के साथ, तो डी किसमें, आर में परिवर्तन, डी टी, मैंने कहा ना नियतांक एक के है और आर अभिकारक है, इसका घात कितना होगा, जीरो होगा। और यहाँ पर माइनस चिन्ह इस बात को प्रदर्शित कर रहा है कि अभिकारक में कमी हो रही है। प्यारे भाइयों इतना तो क्लियर है यार, बनना चाहिए आपसे, ठीक है। यदि मैं कह दूं कि के क्या है भाई, कि के, के क्या है एक, तो एक स्थिरांक है, तो लिखने की जरूरत नहीं है। अब मैं स्टूडेंट आपसे कहूं किसी का घात जीरो हो तो उसका मान एक होता है, तो यहां पर आप लिख सकते हो D R upon D T equal K. इतना क्लियर, चीजें समझ में आ गई। यदि इसको पक्षांतर कर दिया जाए स्टूडेंट तो आपके पास जो डी आर है यानी माइनस डी आर का मान है वो के इंटू डी टी के बराबर है। कुछ नहीं कर रहा हूं, आर का पावर जीरो मतलब एक, तो के लिख दिया सेम, ये नीचे था भाग में, इधर जाएगा पक्षांतर होगा स्टूडेंट तो गुणा में हो जाएगा, किसमें हो जाएगा, गुणा में हो जाएगा। इतना क्लियर है। अब हम करेंगे क्या कि इस माइनस को यदि पक्षांतर कर दें या माइनस का गुणा करेंगे तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो डी आर हो गया और इधर हो जाएगा माइनस के इंटू डी टी। अब दोनों पक्षों में समाकलन करने पर, क्या करने पर, दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में समाकलन करने पर, समाकलन करने पर, चलिए डियर समाकलन कर दीजिए। तो समाकलन डी आर और इधर भी समाकलन माइनस बाहर कर दो, के डी टी हो गया। ओके, देखिए यदि डी एक्स होता तो इसका समाकलन एक्स होता, समझ रहे हैं, डी आर होता तो आर हो जाएगा, यदि डी वाई होता तो वाई होता, समझ रहे हैं ना। इसी प्रकार डी टी है तो ये के तो कांस्टेंट है, डी टी है तो टी हो जाएगा समाकलन, और यहां पर आई एक समाकलनीय स्थिरांक है, जहां कैपिटल आई समाकलन स्थिरांक है। ओके, इतना क्लियर है, जहां कैपिटल आई समाकलन स्थिरांक है। अब मैं एक कंडीशन लेता हूं स्टूडेंट, थोड़ा समझिएगा कि टाइम जीरो पर, जब टाइम जीरो हो यानी अभिक्रिया स्टार्ट ही नहीं हो रहा है, टाइम जीरो पर यदि मैं कह दूं टाइम जीरो पर, तो जो आर का मान है ये प्रारंभिक आर के बराबर होगा, यानी जीरो टाइम पर, तो यानी आर के जगह मैं आर जीरो कर सकता हूं, आर नॉट जिसको कह सकते हैं। यानी प्रारंभिक स्थिति में अभिकारक में कोई बदलाव नहीं, जो अभिकारक था वही है।
कर सकता हूं ना स्टूडेंट। तब चला थोड़ा ध्यान देना यहां पे, तब स्टूडेंट यहां पर मैं यदि कह दूं कि जब टाइम जीरो था तो आर आर जीरो के रूप में है, यानी अभिकारक में किसी प्रकार से परिवर्तन नहीं है, जो मूल रूप से अभिकारक है वही है। और यहां माइनस के टी का मान कितना हो जाएगा जीरो, और प्लस आई तो आई कर दूं, तो आई बराबर मैं आपसे कह दूं तो आई बराबर कितना हो जाएगा स्टूडेंट, आई बराबर हो जाएगा आर जीरो। इस आई का मान मैं रख दूं यहाँ पे समीकरण एक, समीकरण एक दे दूं, फिर इसमें आई का मान रख दूंगा किसमें, समीकरण एक में। यहां पर देखिएगा आई का मान समीकरण एक में रख देते हैं, तो समीकरण एक से, कहां से, समीकरण एक से, तो यहां पर कितना है भैया आर है, जी हाँ, यहाँ पर माइनस के टी है, माइनस के टी, और आई का मान कितना आ गया are not या आर जीरो कह सकते हैं इसको। अब यदि पक्षांतर करें प्यारे भाइयों तो जो माइनस इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा, क्या हो जाएगा प्लस, और ये प्लस है उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद यदि हम के निकालना चाहें तो टी मल्टीप्लाई में है, इधर जाकर के डिवाइड में हो जाएगा। ओके, इतना क्लियर हो गया। यही जो आया के का मान शून्य कोटि के लिए अभिक्रिया दर इकाई का व्यंजक है या दर स्थिरांक का व्यंजक है। के क्या है, दर स्थिरांक। क्लियर स्टूडेंट, इतना समझ में आ गया। जो आपका शून्य कोटि अवक्रिया के लिए व्यंजक आया था, घात जीरो क्यों, क्योंकि सांद्रण पर निर्भर ही नहीं करता, इतना ही लगाना था। यदि आगे शून्य कोटि की अवक्रिया के लिए व्यंजक ज्ञात कीजिए तो आपको इतना ही लगाना स्टूडेंट, क्लियर। और इतने में आपको पूरे के पूरे नंबर मिल जाएंगे। तो यदि आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो ले सकते हैं, मैं आपको स्टार्टिंग से पुश कर देता हूं ताकि आप लोग इसे अच्छे से समझ सकें। शून्य कोटि की अवक्रिया किसे कहते हैं और शून्य कोटि के लिए दर स्थिरांक के है ना लिए फार्मूला निकालो या गणितीय व्याख्या ही, तो उम्मीद करता हूं स्टूडेंट आप लोग आसानी से कर पाएंगे, ठीक है। और जो भी वीडियो है स्टूडेंट आप प्लेलिस्ट विजिट कर लें, पुराने वीडियो आपको पूरे मिल जाएंगे, वहां से आप देख सकते हैं, तैयारी कर सकते हैं। यहाँ तक कंप्लीट, इसके बाद आपका थोड़ा सा ये शेष रह जाता है ये। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में स्टूडेंट। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर करना। यदि इसका हैंड रिटन नोट्स लेना है तो छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर दे रहा हूँ छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, ये मेरा पर्सनल नंबर है जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। मात्र हंड्रेड रुपये में आपको हैंड रिटन नोट्स व्हाट्सएप में भेजा जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।